नमस्कार दोस्तों, मैं संजय खाखिल, संजय maths एकेडमी में आपका स्वागत है। दोस्तों आज साइकोलॉजी मनोविज्ञान में हम अधिगम के बारे में डिस्कस करेंगे। अधिगम क्या होता है, किस तरीके से इसको काम में लिया जाता है, अधिगम की परिभाषा क्या होती है, ये सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे मनोविज्ञान साइकोलॉजी के अंदर। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अधिगम का शाब्दिक अर्थ होता है सीखना, यानी सीख कर व्यवहार में परिवर्तन करना या नवीन ज्ञान को अर्जित करना ही क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। यही आपकी डेफिनेशन में लिखा है कि अधिगम का शाब्दिक अर्थ है सीखना। अधिगम का शाब्दिक अर्थ क्या है, सीखना, और सीख कर व्यवहार में परिवर्तन करना और स्थायी परिवर्तन, व्यवहार में स्थायी परिवर्तन करना या नवीन ज्ञान अर्जित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। यही बात मैंने आप लोगों को बताया कि अधिगम का शाब्दिक अर्थ होता है सीखना, सीख कर अपने व्यवहार में परिवर्तन करना, परिवर्तन यानी स्थायी परिवर्तन करना या नवीन ज्ञान अर्जित करने की प्रक्रिया से ही होता है, उसको क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। अगर इसकी सामान्य शब्दों में हम बात करें तो सामान्य शब्दों में इसका क्या होता है अर्थ, अधिगम एक मानसिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपने वातावरण से ज्ञान ग्रहण कर और अपने व्यवहार में इसका परिवर्तन करता है। इसको क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। नॉर्मल भाषा में हम इसको देखें तो इसको कहते हैं कि अधिगम एक मानसिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपने वातावरण से ज्ञान ग्रहण कर अपने व्यवहार में परिवर्तन करता है, उसको क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। अब हम और देख लेते हैं अधिगम की कुछ परिभाषाएं हैं। अधिगम की क्या है, कुछ परिभाषाएं हैं, उन सारी चीजों को देख लेते हैं किसने क्या बोला। तो वुडवर्थ ने क्या बोला, सीखना विकास की प्रक्रिया है। वुडवर्थ ने क्या कहा अधिगम के अकॉर्डिंग कि सीखना ही विकास की प्रक्रिया है, कि आदमी सीखता रहता है तो वो एक प्रक्रिया चलती रहती है। गिलफोर्ड ने क्या कहा, गिलफोर्ड के अनुसार व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम कहलाता है। गिलफोर्ड ने कहा कि व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम कहलाता है। और क्रोनबेक ने क्या कहा, क्रोनबेक ने कहा कि अनुभव के परिणाम परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन अधिगम कहलाता है। कॉर्नब्रेक ने कहा, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, कॉर्नब्रेक ने कहा कि अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन अधिगम कहलाता है। और आगे हम चलते हैं तो गेट्स ने क्या कहा? गेट्स ने कहा कि अनुभव एवं प्रशिक्षण के माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन अधिगम कहलाता है। गेट्स ने कहा कि अनुभव और प्रशिक्षण के माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन अधिगम कहलाता है। प्रशिक्षण यानी कि किसी भी चीज की ट्रेनिंग लेना, सलाह लेना, उस चीज को सीखना प्रशिक्षण कहलाता है। अनुभव, हम कहीं पर किसी भी तरीके का कोई भी काम करते हैं तो उससे जो हमें एक्सपीरियंस मिलता है उसको अनुभव कहते हैं। तो काम करके, सीख करके, यानी अनुभव एवं परीक्षण के, प्रशिक्षण के माध्यम से व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसको क्या कहते हैं हम? अधिगम कहते हैं। अब आगे हम देखते हैं क्रो एंड क्रो के अकॉर्डिंग क्या है। क्रो एंड क्रो के अकॉर्डिंग है कि आदत, ज्ञान, अभिरुचि और अभिव्यक्ति में वृद्धि की प्रक्रिया अधिगम कहलाती है। क्रो एंड क्रो के अकॉर्डिंग क्या है कि आदत, ज्ञान, अभिरुचि, अभिव्यक्ति इंसान की की वृद्धि की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं। अब आदत आदमी की क्या क्या आदतें होती हैं, ज्ञान आदमी को कितना ज्ञान है, अभिरुचि की किस तरीके की उसकी रुचि है, अभिव्यक्ति कि वो किसी चीज को किस तरीके से व्यक्त करता है, में वृद्धि की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं। पावलोव के अकॉर्डिंग क्या होता है कि अनुकूलित अनुप्रक्रिया के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन क्या कहलाता है? अधिगम कहलाता है। पावलोव के अनुसार क्या कहता है? अनुकूलित अनुक्रिया में परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन अधिगम कहलाता है। और वुडवर्थ ने इसकी और एक नई परिभाषा दी। उसने क्या कहा कि नवीन परिस्थितियों में नवीन ज्ञान अर्जित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं। नवीन परिस्थितियों में नवीन ज्ञान अर्जित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं। नवीन ज्ञान अर्जित करने की प्रक्रिया क्या होती है कि जहाँ नई परिस्थिति है वहां पर उस माहौल में रह करके हम कुछ नई चीजें सीखने की कोशिश करते हैं, अर्जित करने की कोशिश करते हैं और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं। अधिगम की कुछ विशेषताएं होती हैं। अधिगम की कुछ विशेषताएं होती हैं, वो कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं उन सब चीजों के बारे में देख लेते हैं। तो पहली विशेषता होती है हमारी अधिगम सार्वभौमिक प्रक्रिया होती है। अधिगम क्या होती है? एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। दूसरी विशेषता है हमारी कि अधिगम सार्वभौमिक प्रक्रिया है। पहली है अधिगम सार्वभौमिक प्रक्रिया है, दूसरी है अधिगम सार्वभौमिक भौमिक प्रक्रिया होती है, तीसरी परिभाषा होती है, विशेषता होती है अधिगम सक्रिय रहकर किया जाने वाला काम होता है, अधिगम सक्रिय रहकर किया जाने वाला काम होता है। चौथी विशेषता होती है अधिगम की, अधिगम वातावरण की उपज होता है, अधिगम वातावरण की उपज होती है। पांचवी विशेषता होती है अधिगम अनुभव का संगठन होता है। पांचवी विशेषता क्या होती है? अधिगम अनुभव का संगठन होता है, हमारे एक्सपीरियंस का एक कलेक्शन होता है। छठी विशेषता क्या है इसकी? अधिगम निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया होती है, इसकी कोई टेम्परेरी प्रक्रिया नहीं होती है, टेम्परेरी काम नहीं होता, अधिगम एक हमेशा निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। चौथा क्या होता है कि अधिगम का रूपांतरण किया जा सकता है। रूपांतरण मतलब उसको बदला जा सकता है, अधिगम को चेंज किया जा सकता है, अधिगम का रूपांतरण किया जा सकता है। और आठवीं विशेषता क्या है? अधिगम का व्यवहार में परिवर्तन करने की प्रक्रिया होती है। अधिगम में अधिगम व्यवहार में परिवर्तन करने की प्रक्रिया होती है। नाइन्थ इसकी विशेषता क्या है? अधिगम मानसिकता में वृद्धि करने की प्रक्रिया होती है। अधिगम मानसिकता में वृद्धि करने की प्रक्रिया होती है। अब अधिगम के सोपान, अधिगम के सोपान क्या होते हैं? अधिगम के सोपान की बात करें तो हम अधिगम के छह सोपान होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पहला होता है अभिप्रेरणा, दूसरा होता है अनुक्रिया, तीसरा होता है बाधाएं और संभावनाएं, और चौथा होता है पुनर्बल पुनर्बलन, और पांचवा होता है संगठन का, अनुभवों का संगठन, और छठा होता है उद्देश्य की प्राप्ति। तो अब अधिगम का स्थानांतरण की हम बात करते हैं। अधिगम के स्थानांतरण की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम इसका आशय के बारे में बात करेंगे कि इसका आशय क्या होता है। इसका आशय होता है पूर्व में सीखे गए ज्ञान, ज्ञान का नवीन परिस्थितियों में अनुप्रयोग करना अधिगम स्थानांतरण कहलाता है। अधिगम का स्थानांतरण क्या कहलाता है?
कि पूर्व में सीखी गई बातें, पूर्व में सीखा गया ज्ञान, पूर्व में लिया गया नॉलेज का नवीन परिस्थितियों के अनुसार किया गया अनुप्रयोग अधिगम स्थानांतरण कहलाता है। ये दो तरीके का होता है। पहला होता है व्यवहारवाद, दूसरा होता है संरचनावाद। पहला होता है व्यवहारवाद, दूसरा होता है संरचनावाद। अब व्यवहारवाद तीन तरीके का होता है। पहला होता है सकारात्मक, दूसरा नकारात्मक, तीसरा शून्य होता है। और संरचनावाद क्या होता है? संरचनावाद भी तीन तरीके का होता है। पहला क्षितिज, ऊर्ध्व और द्विपार्श्व होता है। अब इसकी बात करें हम व्यवहारवाद की, सबसे पहले बात कर लेते हैं। व्यवहारवाद की अगर हम बात करते हैं तो पहला उसके अंदर क्या होता है? सकारात्मक स्थानांतरण होता है। सकारात्मक स्थानांतरण क्या होता है? वही चीजें कि पूर्व में सीखे गए ज्ञान द्वारा नवीन ज्ञान प्राप्त करने की अगर सहायता प्राप्त होती है तो उसे सकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। क्या कहना चाह रहा है सकारात्मक स्थानांतरण में? कि पूर्व में सीखी गई बातें, ज्ञान, नॉलेज, उसके द्वारा नवीन ज्ञान प्राप्त करने की अगर सहायता प्राप्त होती है तो उसे सकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल के थ्रू हम देख लेते हैं कि साइकिल चलाना सीखकर मोटरसाइकिल सीखना, ये एक क्या है? सकारात्मक स्थानांतरण होता है कि पहले साइकिल चलाना सीखा, उसके बाद में उसी एक्सपीरियंस से उसने मोटरसाइकिल चलाना सीखा। हिंदी के शिक्षक द्वारा संस्कृत का शिक्षण करना, हिंदी के शिक्षक द्वारा संस्कृत का शिक्षण यानी पढ़ाना क्या कहता है, ये भी एक सकारात्मक स्थानांतरण होता है कि पहले हिंदी का टीचर हिंदी का ट्रांसलेशन करना सीखेगा, उसको पढ़ाना सीखेगा, उसके बाद में संस्कृत विषय को पढ़ाएगा तो उसका उच्चारण, उसका ट्रांसलेशन करना, ये सारी चीजें होती हैं। तो इसको हम क्या बोलते हैं? सकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। व्यवहारवाद का एक क्या होता है? हिस्सा होता है। इसी का दूसरा पार्ट होता है नकारात्मक स्थानांतरण। नकारात्मक स्थानांतरण क्या होता है कि पूर्व में सीखे गए ज्ञान द्वारा नवीन ज्ञान प्राप्त करने में अगर बाधा उत्पन्न हो रही है तो उसे नकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। नकारात्मक स्थानांतरण क्या होता है कि पहले जो भी हमने ज्ञान अर्जित किया उस ज्ञान से नवीन ज्ञान प्राप्त करने में अगर किसी तरीके की हमें कठिनाई, बाधा उत्पन्न हो रही है तो उसको नकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। जिस तरीके से एग्जाम्पल के तौर पे हम देख लेते हैं कि अमेरिका में कार चलाना सीखकर भारत में कार चलाना मुश्किल होता है, क्योंकि अमेरिका में हम लेफ्ट हैंड ड्राइविंग करते हैं और इंडिया में राइट हैंड ड्राइविंग करते हैं तो अमेरिका में कार चलाना सीखकर इंडिया में कार चलाना थोड़ा टफ होता है। ये एक क्या है, नकारात्मक स्थानांतरण का एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल है हिंदी माध्यम के विद्यार्थी को अंग्रेजी माध्यम में प्रवेश दिलाना भी एक क्या नकारात्मक स्थानांतरण है कि हिंदी माध्यम का स्टूडेंट जब अंग्रेजी माध्यम में इंग्लिश मीडियम में जाएगा तो उसको कठिनाई आएगी, उसको सब्जेक्ट रीड करने में, समझने में, पढ़ने में, लेक्चर सुनने में, हर चीज़ में उसको कठिनाई आएगी। तो इसको क्या बोलते हैं, नकारात्मक स्थानांतरण बोला जाता है। अब नकारात्मक स्थानांतरण का तीसरा व्यवहारवाद का क्या होता है, तीसरा पार्ट होता है शून्य स्थानांतरण। शून्य स्थानांतरण किस चीज को कहते हैं, पूर्व में सीखे गए ज्ञान द्वारा, पूर्व में सीखे गए ज्ञान द्वारा नवीन ज्ञान प्राप्त करने में कोई प्रभाव न डालना क्या कहलाता है, शून्य स्थानांतरण कहता है। शून्य स्थानांतरण का काम क्या होता है कि पूर्व में सीखे गए ज्ञान द्वारा नवीन ज्ञान प्राप्त करने में किसी भी तरीके का कोई भी प्रभाव न डालना शून्य स्थानांतरण कहलाता है। एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं कि किसी क्रिकेट के बल्लेबाज द्वारा कि किसी क्रिकेट के बल्लेबाज द्वारा गेंदबाजी सीखना, ये क्या कहलाता है, शून्य स्थानांतरण कहलाता है। राष्ट्रगान याद कर प्रतिज्ञा याद करना, ये क्या कहलाता है, शून्य स्थानांतरण कहलाता है। रहीम का दोहा याद कर कबीर का दोहा याद करना, ये भी क्या कहलाता है, शून्य स्थानांतरण। क्यों? क्योंकि रहीम का दोहा याद किया आपने और अब आप कबीर का दोहा याद कर रहे हो, तो दोनों का कोई लेना देना नहीं है, दोनों से आपको सीखने पड़ेंगे। इसको क्या कहते हैं हम, शून्य स्थानांतरण कहते हैं। तो अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है, संरचनावाद की बात करते हैं। संरचनावाद में भी तीन तरीके के होते हैं संरचनावाद। पहला होता है क्षितिज स्थानांतरण। क्षितिज स्थानांतरण क्या होता है, किसी एक परिस्थिति में सीखे गए ज्ञान का प्रयोग उसी के समान किसी दूसरी परिस्थिति में करना क्षितिज स्थानांतरण कहलाता है। क्षितिज स्थानांतरण का मतलब क्या होता है, किसी एक परिस्थिति में सीखे गए ज्ञान का प्रयोग उसी के समान किसी दूसरी परिस्थिति में करना क्षितिज स्थानांतरण कहलाता है। जिस तरीके से कोई एक एक्सीडेंट हुआ और उसके अंदर आपने किसी की हेल्प की और अगर मान लो कुछ दिन बाद में कोई दूसरा एक्सीडेंट आपने देखा तो सेम वही प्रक्रिया आप उसमें अगर अपना रहे हो तो उसको क्या कहते हैं, क्षितिज स्थानांतरण कहते हैं।
दूसरा एक और एग्जाम्पल है आपका कि वर्ण सीखकर व्याकरण सीखना क्या कहलाता है? क्षितिज स्थानांतरण कहलाता है। गिनती सीखकर सबसे पहले जोड़, गिनती सीखकर जोड़ बाकी और भाग करना, गुणा करना सीखना, ये भी क्या कहलाता है? क्षितिज स्थानांतरण होता है कि गिनती सीखेंगे तभी हम जोड़ बाकी कर पाएँगे, तभी हम भाग गुणा कर पाएँगे। तो ये एक क्या कहलाता है? क्षितिज स्थानांतरण होता है। दूसरा होता है ऊर्ध्व स्थानांतरण। ऊर्ध्व स्थानांतरण क्या होता है? किसी निम्न परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का प्रयोग उच्च परिस्थिति में करना ऊर्ध्व स्थानांतरण होता है। किसी क्षितिज, किसी निम्न परिस्थिति यानी कि नॉर्मल एनवायरनमेंट में अर्जित किया गया ज्ञान किसी उच्च परिस्थिति में अप्लाई करना, यूज करना ऊर्ध्व स्थानांतरण कहलाता है। जिस तरीके से हम बात करें एग्जाम्पल कि सातवीं कक्षा में बालक से दसवीं का प्रश्न हल करवाना, ये क्या कहता है? ऊर्ध्व स्थानांतरण, यानी कि उसके लेवल से बड़ी चीज को उसको पूछना, सिखाना, REET की तैयारी करवाकर फर्स्ट ग्रेड का पेपर दिलवाना, ये भी क्या कहलाता है? ऊर्ध्व स्थानांतरण कहलाता है। और तीसरा होता है द्विपार्श्व स्थानांतरण। तीसरा द्विपार्श्व स्थानांतरण होता है। इसका मतलब क्या होता है? किसी एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का प्रयोग सभी परिस्थितियों में समान रूप से करना द्विपार्श्व स्थानांतरण कहता है, कहलाता है। जिस तरीके से हमें कोई एक चीज आ रही है और उसी चीज को हम हर जगह अप्लाई करने की कोशिश करें तो उसको द्विपार्श्व स्थानांतरण कहते हैं। जिस तरीके से, जिस तरीके से राधा को एक दिन पूर्व में शिक्षक ने डंडे से पीटा, दूसरे दिन राधा शिक्षक के हाथ में डंडा देखकर ही रोने लग गई कि कल मुझे पिटाई की थी तो आज भी सेम वही चीज होगा। ऐसा द्विपार्श्व स्थानांतरण कहलाता है। गणित शिक्षक को देखकर बचपन की पिटाई का याद आना, ये भी क्या कहलाता है? द्विपार्श्व स्थानांतरण कहलाता है। इसी चीज को भी हम द्विपार्श्व स्थानांतरण कहते हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है अधिगम वक्र। अधिगम वक्र क्या होता है? अधिगम वक्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जेरोम ब्रूनर ने किया था। अधिगम वक्र का वक्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जेरोम बुकर द्वारा किया गया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि जेरोम बुकर द्वारा किस चीज का प्रयोग किया था, तो सबसे पहले आपको आंसर देना पड़ेगा अधिगम वक्र शब्द का प्रयोग किया गया था। वक्र के आशय के अकॉर्डिंग क्या होता है? बालक बालिकाओं के द्वारा, बालक बालिकाओं के द्वारा किए जाने वाले अभ्यास के उपरांत सीखी जाने वाली विषय वस्तु की मात्रा बताने वाले वक्र की अधिगम वक्र कहलाते हैं। बालक बालिकाओं के वक्र का माध्यम क्या होता है? बालक बालिकाओं बालक बालिकाओं के द्वारा किए जाने वाले अभ्यास के उपरांत सीखी जाने वाली विषय वस्तु की मात्रा बताने वाले वक्र को अधिगम वक्र कहते हैं। अधिगम वक्र चार प्रकार के होते हैं। अधिगम वक्र कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। पहला होता है सरल रेखीय वक्र, दूसरा होता है उन्नतोदर नकारात्मक वक्र। सरल रेखीय वक्र क्या होता है? जिस तरीके से क्लास है और एक उम्र है, क्लास वन टू थ्री फोर ऊपर की तरफ बढ़ता है, उम्र six seven eight nine ten होता है। इसके अंदर अधिगम वक्र क्या कहलाता है कि छह साल का फर्स्ट क्लास में, सात साल का सेकंड क्लास में, आठ साल का थर्ड क्लास में, नौ साल का फोर्थ क्लास में, दस साल का फिफ्थ क्लास में। इसी तरीके से ये अभ्यास की मात्रा हो गई और ये हमारे को जो दिखाई दे रहा है ये अधिगम रेखा हो गई और ये जो हमारे को आगे बढ़ती हुई चीजें दिखाई दे रही हैं ये क्या है हमारी अधिगम की मात्रा। इसको क्या बोलते हैं? रेखीय वक्र, यानी कि एक रेखा के रूप में हमारे सामने एक वक्र क्रिएट हो रहा है, इसको क्या बोलते हैं हम? रेखीय वक्र कहते हैं। उन्नतोदर और नकारात्मक वक्र किसे कहा जाता है? इसके अंदर एक चार्ट होता है, जीरो से जो स्टार्ट होता है वाई की तरफ चलता है और एक्स की तरफ चलता है। जो एक्स की तरफ चलता है वो उम्र बताता है, वाई की तरफ चलता है वो क्लास बताता है। अभ्यास की मात्रा जब हम करते हैं तो अधिगम रेखा होती है कि यहाँ से अगर वो मान लो किसी को लेवल बढ़ता है और फिर वापस घटता है तो इसको क्या बोला जाता है? अधिगम रेखा कहते हैं। और इसी चीज को क्या बोलते हैं? अभ्यास की मात्रा कहते हैं। और ये जो तैयार हो रहा है, क्रिएट ग्राफ हो रहा है, इसको क्या बोलते हैं? अधिगम मात्रा कहते हैं। तीसरा क्या होता है? नतोत्तर और सकारात्मक वक्र। चौथा होता है मिश्रित और एस आकृति का वक्र। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं हम। व्यवहारवाद के जनक वॉटसन, वातावरण पर बल संरचनावाद के जनक विलियम वुड्स ने दिया था। इसके अंदर भी एक्स और वाई दो ग्राफ बनते हैं, एक्स एक्स और वाई एक्स इसका जो ग्राफ बनते हैं, इसके अंदर उम्र और क्लास के बारे में बात करते हैं। तो ये जो उम्र और क्लास के बारे में बात करते हैं तो ये जो चीज है ये क्या है? अभ्यास की मात्रा का काम करती है। और ये जो चीज बढ़ रही है ये इसको क्या बोला जाता है? अधिगम रेखा बोला जाता है। और इसके अंदर दूसरा जो मिश्रित होता है चौथा, उसके अंदर भी एक्स और वाई की जब हम बात करते हैं उसके अंदर उम्र और क्लास के बीच में जब कोई भी इस तरीके से ग्राफ बनता है उसको क्या बोला जाता है? अधिगम और मिश्रित ग्राफ बोला जाता है। इसको हम अधिगम की मात्रा बताया जाता है और ये अधिगम की मात्रा को स्पष्ट करता है। अब सरल रेखीय वक्र क्या होता है? सरल रेखीय वक्र की हम बात करें तो प्रारंभिक दशा में किए गए अभ्यास में निरंतर वृद्धि करने का अधिगम की मात्रा में भी वृद्धि होने लगती है, जिससे अधिगम रेखा एक सरल रेखा के रूप में प्राप्त होती है। अतः इससे बनने वाला वक्र सरल रेखीय वक्र कहलाता है। यह प्रतिभाशाली बालकों का वक्र कहलाता है। सरल रेखीय वक्र क्या होता है? प्रारंभिक दशा में किए गए अभ्यास में निरंतर वृद्धि करने पर अधिगम की मात्रा में भी वृद्धि होने लगती है, जिससे अधिगम रेखा एक सरल रेखा के रूप में प्राप्त होती है। अतः इससे बनने वाली रेखा वक्र सरल रेखीय वक्र कहलाता है। यह प्रतिभाशाली बालकों का एक निशानी होता है, वक्र कहलाता है। अंत्योदय वक्र क्या कहलाता है? नकारात्मक वक्र क्या कहलाता है? कि प्रारंभिक दशा में, प्रारंभिक दशा में बहुत से कम, बहुत से कम अभ्यास करने के उपरांत भी अधिगम की मात्रा, अधिगम की मात्रा में बहुत से अधिक वृद्धि होती है, परंतु अभ्यास न होने के कारण अधिगम रेखा धीरे धीरे नीचे की साइड गिरने लग जाता है, जिससे अधिगम के पठार का निर्माण होता है और अधिगम का पठार अधिगम, अधिगम निर्योग्यता को प्रकट करता है तथा पठार बनने के बाद अधिगम रेखा पुनः क्षितिज में मिल जाती है। अतः इससे बनने वाले वक्र अंत्योदय नकारात्मक वक्र या ऋणात्मक वक्र कहलाते हैं। अंत्योदय और नकारात्मक वक्र क्या कहलाते हैं? प्रारंभिक दशा में बहुत ही कम अभ्यास के उपरांत भी अधिगम की मात्रा में बहुत ही अधिक वृद्धि होती है, परंतु अभ्यास न होने की वजह से अधिगम रेखा नीचे की धीरे धीरे नीचे की तरफ झुकने लग जाती है, जिससे अधिगम के पठार का निर्माण होता है और अधिगम का पठार अधिगम निर्योग्यता को प्रकट करता है तथा पठार बनने के बाद अधिगम रेखा पुनः क्षितिज में मिल जाती है। अतः इससे बनने वाले वक्र अंत्योदय नकारात्मक वक्र, ऋणात्मक वक्र कहलाते हैं। ये पिछड़े बालकों का वक्र होता है, ये पिछड़े बालकों का वक्र होता है। जिस तरीके से क्लास में कोई भी स्टूडेंट जाता है और उसको पढ़ाया जाता है, जब उसको पढ़ाया जाता है तो उसको सब कुछ याद हो जाता है, लेकिन वो घर जाके उसको रिपीट नहीं करता है, उसको पढ़ता नहीं है, तो धीरे धीरे उसको वापस भूलना शुरू हो जाता है और क्लास के अंत तक पहुँचते पहुँचते वो सब कुछ भूल जाता है। तो ये इसका एक ग्राफ बन जाएगा। पहले वो बहुत स्पीड से ऊपर चढ़ेगा, फिर धीरे धीरे उसका ग्राफ वापस जीरो हो जाएगा उसके नॉलेज का। तो ये एक अधिगम का पठार बनता है और वापस जहाँ से शुरुआत हुई थी वहीं का वहीं वापस आ जाता है। तो इसको अंत्योदय और नकारात्मक वक्र कहा जाता है।
अधिगम के पठार के कारण क्या क्या चीज़ होती है? थकान होती है, अनिच्छा होती है, जटिल विषय वस्तु के कारण होता है, अनुचित शिक्षण विधियाँ होती हैं, इनके कारण होता है, जिससे उसको घंटी, भोजन, स्वामित्व उद्भिद और क्रिया, ये सारी चीज़ें होती हैं। अब हम बात करते हैं नतोदर और सकारात्मक वक्र। वर्धन वक्र भी इसको बोला जाता है। प्रारंभिक दशा में बहुत ही अधिक अभ्यास करने के उपरांत भी अधिगम की मात्रा में बहुत ही कम वृद्धि होती है, परंतु अभ्यास में और वृद्धि करने पर धीरे धीरे अधिगम की मात्रा में वृद्धि होने लग जाती है। अतः इससे बढ़ने वाले, बनने वाले वक्र नतोदर और सकारात्मक वक्र कहलाता है। यह सामान्य बालकों का वक्र होता है। इसके अंदर क्या होता है कि जब कोई भी एक बालक होता है, वो किसी नई क्लास में प्रवेश लेता है, अध्ययन करता है, तो उसको स्टार्टिंग में वो सब्जेक्ट समझ में नहीं आता है और टीचर की शैली समझ में नहीं आती है, तो वो धीरे धीरे उसको सीखने की कोशिश करता है, तो ग्राफ धीरे धीरे बढ़ता है। लेकिन वो एक समय ऐसा आता है कि वो अच्छे तरीके से उसकी शैली, उसकी भाषा, उसकी पढ़ाने का तरीका सब कुछ समझ जाता है और वो अभ्यास करने से उसका जो पठन क्रिया है वो बहुत अच्छे तरीके से चलने लग जाता है, तो ग्राफ एकदम से सीधा बढ़ता है। इसी चीज को क्या बोलते हैं? नतोदर और सकारात्मक वक्र कहते हैं। ये एक सामान्य बालकों की प्रक्रिया होती है। सामान्य बालकों में ये ग्राफ बनता है जिसको नतोदर सकारात्मक वक्र कहा जाता है। और चौथा होता है मिश्रित और असाकृति का। मिश्रित और असाकृति ऐसे बालकों के द्वारा किए जाने वाले अभ्यास में निरंतर कमी या वृद्धि करने के उपरांत अधिगम की मात्रा में भी कमी या वृद्धि होने लगती है, जिससे अधिगम के असाकृति का मिश्रित वक्र निर्माण होता है। यह संरचनात्मक बालकों का वक्र बनाता है। इसके अंदर क्या होता है कि कुछ बालक बालिकाओं में क्या होता है, निरंतर अभ्यास में कमी और वृद्धि होती रहती है, जिससे उनका ज्ञान बढ़ता घटता रहता है, जिसकी वजह से असाकृति का एक मिश्रित वक्र तैयार होता है, जि, जिसकी वजह से मिश्रित और असाकृति का वक्र जो तैयार होता है, ये संरचनात्मक बालकों का वक्र कहलाता है। तो दोस्तों, आज हमने इसी चीज अधिगम पे डिस्कस किया। अब आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर मेरा लेक्चर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सजेशन बॉक्स में कमेंट करो, सजेशन दीजिए, और अगर आपको अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों में, ग्रुप में, अपने क्लासरूम में मेरा लेक्चर जरूर शेयर करें। और अगर आपको बहुत ही अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। नमस्कार दोस्तों।